दोस्तों, बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है कि सर IBS से Depression होता है या फिर Depression से IBS. आपके इस सवाल का जवाब मैं इस वीडियो में बहुत ही डिटेल में दूंगा, तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि आपके इस सवाल का जो कंफ्यूजन है वो पूरा हो सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है फराज और आप देख रहे हैं हमारा ये ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। बढ़ते इस वीडियो में आगे, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस सवाल का जवाब आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर आपको पहले Depression हुआ, उसके बाद ये पेट संबंधित समस्याएं शुरू हुई, तो इसका जवाब है कि आपको ये जो Depression है इसके थ्रू पेट खराब हुआ। लेकिन अगर आपका पेट पहले खराब हुआ थोड़ा लंबे समय तक, मतलब कि दो चार महीने तक पेट लगातार खराब ही है, उसके साथ साथ आपको Depression होने लगा, तो इसका मतलब यह है कि आपके पेट से आपका दिमाग खराब है, मतलब कि आप स्ट्रेस और Anxiety में हैं। पेट का दिमाग खराब होने का मतलब यही है कि आप कंटिन्यू इसी के बारे में सोचते रहते हैं। आपकी जो डेली बेसिस की लाइफ होती है उसमें आपको बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, जैसे कि एब्डोमेन पेन की प्रॉब्लम, दिन में कई बार मोशन जाने की प्रॉब्लम, आठ से दस बार, चार बार, पांच बार, मतलब एक जो नॉर्मल इंसान जाता है अब उससे डिफरेंट हो जाता है मामला कि तीन बार से लेकर अगर एक से दो बार आप दिन में जाते हैं तो वो नॉर्मल की कैटेगरी में डॉक्टर उसे देखते हैं। लेकिन आप अगर तीन से ज्यादा बार जाते हैं, तीन चार पांच छह सात आठ दस बार, तो ये अपने आप में एक तरीके से आ, किसी प्रॉब्लम का सिम्टम देता है। अगर आपको प्रॉब्लम दो चार दस दिन से शुरू हुई है तो आप मेडिसिन लीजिए, तो ये मेडिसिन से ठीक हो सकता है। अगर ये ठीक नहीं होता है, कंटिन्यू तीन महीने ज्यादा तक अगर ये प्रॉब्लम रुकी रह जाती है तो फिर इसको नाम दे दिया जाता है IBS का। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन होता है, तीन दिन, तीन चार चार दिन तक आप मोशन के लिए नहीं जाते हैं, या फिर आप एक दिन में एक ही बार जाते हैं लेकिन बहुत कम मोशन आता है, या फिर आप दो दिन में एक बार जाते हैं, तो ये पूरा पूरा सिम्टम है कि आपको IBS सी की प्रॉब्लम है, मतलब इरिटेबल बॉल सिंड्रोम कॉन्स्टिपेशन की। तो इसमें आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर आपका IBS Depression से, मतलब आप पहले ज्यादा ओवर थिंकिंग करते हैं या फिर आपके साथ में ऐसा कुछ गंभीर घटना घटी जैसे कि आ, किसी की डेथ होना, या फिर आपके बहुत बड़े मतलब कि बिजनेस में काफी बड़ा लॉस होना जिससे आप ज्यादा Anxiety में आ गए, या फिर आपके रिलेशन में किसी तरह की कोई भी खराबी आना, या फिर ब्रेकअप हो जाना, या फिर घर में किसी से कुछ बात हो जाना, ऐसी स्थिति में आपका अगर पेट खराब होता है तो ये एक तरीके से mentalhealth में गड़बड़ी आने के कारण आपका पेट खराब है। लेकिन अगर पेट खराब होने के बाद आपका दिमाग खराब होता है, मतलब Depression होता है, तो इस सवाल का जवाब यह है कि आपके पेट के थ्रू आपका आ, आपको Anxiety हुई है। इसका मतलब ये होता है कि जब आपका पेट ठीक तरीके से काम नहीं करता है और ये कंटिन्यू पच्चीस दिन, तीस दिन, एक महीना, दो महीना, चार महीना तक लगातार ये प्रॉब्लम रहती है, तब धीरे धीरे Anxiety और Depression, बेचैनी का सिम्टम क्रिएट होने लगता है। उस स्थिति का मतलब ये होता है कि आपके शरीर में अब पोषक तत्वों की कमी होने लगी है। जैसे कि खासकर अगर मेंटल हेल्थ में इश्यूज आ रहे हैं तो उसमें विटामिन डी थ्री और विटामिन बी ट्वेल्व का आ, हो सकता है। मैं आई बटन में आपको एक वीडियो का लिंक दे रहा हूं, आप उस पर क्लिक करके विटामिन डी थ्री और बी ट्वेल्व के सिम्टम जान सकते हैं और इस चीज की कमी कैसे पूरी करनी है वो देख सकते हैं। लेकिन आपको IBS के थ्रू अगर ये प्रॉब्लम है तो आपको दोस्तों सबसे पहले पेट का एग्जैक्ट इलाज करना होगा। अगर आपका डाइजेशन परफेक्ट तरीके से काम करने लग जाता है तो आपकी ये जो सिम्टम है धीरे-धीरे गायब होने लगेंगे और कुछ ही दिनों में आप पूरा का पूरा ठीक हो जाएंगे। तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखें और सही तरीके से चीजों को समझें कि आपको प्रॉब्लम हुई तो किसके थ्रू। ये डॉक्टर आपको बहुत कम बता सकेगा क्योंकि आपके साथ में ये डेली बेसिस की लाइफ जो है वो इफेक्ट आपकी हो रही है। प्रॉब्लम किस तरीके से स्टार्ट हुआ और किस तरीके से प्रॉब्लम चल रहा है, इस पे भी आपको ध्यान देना होगा कि पहले मेरा पेट खराब हुआ तब ये चीजें होने लगी या फिर पहले आ, आपका मेंटल हेल्थ डिस्टर्ब हुआ फिर आपका पेट खराब है। तो इस सवाल का जवाब ये है कि दोनों तरह से आपकी ये प्रॉब्लम हो सकती है। मेंटल हेल्थ के थ्रू भी पेट खराब हो सकता है और पेट खराब होने के बाद भी मेंटल हेल्थ में प्रॉब्लम आने लगती है। तो आपकी सवाल का जवाब जो है मैंने इस वीडियो में बहुत ही क्लियर तरीके से दिया है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को ये चीज काफी अच्छे से समझ में आई होगी। अगर चीजें समझ में आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आपका कोई और सवाल है, किसी और मुद्दे पर आप जानकारी चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय दे सकते हैं। हम आप, आप सभी के सारे कमेंट को मैं पढ़ता हूं और इस पे आगे ध्यान रखूंगा कि मैं इस पे और डिटेल में आप सभी को कुछ और जानकारी अच्छे से दे सकूं जो कि आपका सवाल है। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।